राज़्धाने के मशूर एम्स अस्पिताल में देश से ही नहीं बलकि विदेशों से भी यहां लोग इलाज करवाने के लिए पहुँचते हैं आज वर्ल्ड किड्नी डे हैं देश भर में वर्ल्ड किड्नी डे के मौके पर जागरूग अभियान चलाए जाते हैं ताकि लोग अपनी सेहत के प्रती जागरूग रहें बता दे कि किड्नी मानव शरी का एक महत्वपून अंग है किड्नी शरीर का खून साफ कर पेशाब बनाती है किड्नी की कई रोग बहुत गंभीर होते हैं और यदि इनका समय पर इलाज नहीं किया गया तो इसके आगे चल कर काफी गंभीर नतीजे होते हैं इसलिए कहावत है प्रिवेंशिन इस बेडर देन क्योर यदि आप सेहत सही रखना चाहते हैं तो रोज कम से कम 3 लीटर से अधिक पानी पीएं चालिस साल की उम्र के बाद खाने में नमक की मात्रा कम दें धूमर पान, तंबाकू, गुटका, शराब का सेवन ना करें साथ ही डॉक्टर की सला के बिना अनावशक कोई दवा भी न लें इसके साथ ही नियमित रोज व्यायाम करें परिवार में डाइबेटीज एवं उच्छ रक्तचाप की बिमारी होने पर क्योंकि डाइबेटीज एवं रक्तचाप की बिमारी वंचानुगत बिमारी है डॉनर्स के लाइफ के पर कोई भी रिस्क नहीं होता है किड्नी डोनेशन से और नॉर्मल लाइफ लीड करते है रेसिपियंस के लिए जरूर्ट जिनको किड्नी मिलता है उनको जिंदीगे बार दवाई चलना पड़ता है और दवाई चलने के बावजूद भी यूजुली उनके लाइफ टाम के लिए किड्नी नहीं चलता है कुछ साल तब कही सालों के लिए चलता है गौवर्मेंट के किसने किसी सोट से उनको फंडिंग मिल जाता है अब सवाल उठता है कि यदि किड्नी खराब है तो इसकी जानकारी कैसे हो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किड्नी के कुछ आम लक्षन होते हैं जैसे सोकर उठने पर सुबा आखों के उपर सूजन आ जाना चेहरे और पैरों में सूजन पढ़ना भूक कम लगना उल्टी जी मचलना बार-बार पेशाब आना कम उम्र में रक्तचाप के शिकायत कमजोरी लगना खून में फीकापन आना थोड़ा पैदल चलने पर ही सांस फूलना जल्दी ठक जाना ये कुछ ऐसे लक्षन है जिसके देखने के बाद तुरन डॉक्टर से मिनी ताकि समय पर रहे कर बिमारी का सही इलाज किया जा सके